हेलो फ्रेंड स्वस्त रहो मस्त रहो फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं कि सुबह उठकर आप जो भी खाते या पीते हैं उससे यह डिसाइड होता है कि आप कितने हेल्दी रहने वाले हैं जो भी लोग सुबह उठकर सीधे बैटी पीते हैं जाहिर सी बात है कि वो बिमार होंगे भले ही आपको आपकी बैटी का जो रिजल्ट है वह आज मिले या ना मिले लेकिन कुछ साल बाद जब आपकी बोड़ी में पित बढ़ जाएगा तब आपको हार्मोनल इंबैलेंस की वजह से धेरोत बिमारिया होंगी यह बिमारिया आपको थायराइड, डायबिटीज, पेट खराब रहना, खाने का तरीके से नहीं होना हो सकती हैं अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जो यह कहेंगे कि डायबिटीज तो मीठा खाने की बज़े से होती है लेकिन फ्रेंड्स डाय नहीं है मोटाबा बगता है आपके गलत खान पान के कारण फ्रेंड्स आप इस वीडियो को लाश्ट तर देखिए इस वीडियो में हम जाएंगे कि बासी मूँ पानी पीने से हमारे सरीर में क्या सारे फायदे होते हैं अब आप सोचेंगे कि यह जानने की इतनी जरूरत क्यो मैं आपको कहूंगी कि हाँ आपके लिए यह जानना बिल्कुल जरूरी है आप सभी जानते होंगे कि हमारी जो बॉड़ी है वे 5 तत्तों से मिलकर बनी है और हमारी बॉड़ी का जो सबसे इंपोर्टेंट हिस्सा होता है वे पानी का होता है क्योंकि हमारी बॉड़ी का और धेरों बेमारियों को ठीक करने में पानी का उपचार आयरवेट में लंबे समय से किया जा रहा है अब इसके लिए आपको यह जानना जरूरी होगा कि पानी पीने का नियम सही तरीका सही समय क्या है कुछ लोग पानी को बैट कर पीते हैं कुछ लोग पानी को खड़े होकर पीते हैं कुछ लोग ग्लास से पीते हैं कुछ लोग बॉटल से पीते हैं तो कुछ लोग पानी हाथ से ही पीते हैं तो ऐसे में आपके लिए जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर आपको पानी किस तरीके से पीनी चाहिए तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं इसके अलावा मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में कि बासिमो पानी यदि आप पीते हैं तो इससे आपको क्या सारे फायदे हो सकते हैं ये इतना जरूरी क्यों है और क्यों इस चीज को इतना जादा महत्व दिया जाता है क्योंकि देखिए आप खाना खाए बिना तो रह सकते हैं लेकिन पानी पीए बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकते हैं जदी आप regular कुछ दिनों तक पानी नहीं पीते हैं तो इससे आपकी death भी हो सकती है इसलिए पानी पीना हमारे लिए बहुत जरूरी है और सही तरीके से पानी पीने से इसके जो फाइदे हैं वह कई गुना तक बढ़ जाते हैं दूस्तो जब आप सुबह सो कर उठते हैं उस समय यदि आप बासी मूँ पानी पीते हैं तो ऐसा करने से आप लंबे समय तक गंबीर बिमारियों से बच सकते हैं अब आप कहेंगे कि बासी मूँ पानी पीने से ऐसे क्या फायदे हो सकते हैं तो मैं आपको बता दू कि बासी मूँ के वैसे भी कई सारे फायदे होते हैं जब आप सुबह सो कर उठते हैं तो आपके बासी मूँ की जो लार होती है वे हमारे लिए अमरित के समान होती है लेकिन जब हम सुबह उठकर ब्रश कर लेते हैं तो यह लार हमारे मुझे बाहर निकल जाती है जिससे हमें इसका कोई फाइदा नहीं मिलता है क्योंकि अगर आपकी बासी मुझी जो लार है वे आप अपनी आँखों के नीचे काले घीरे पर लगाते हैं तो इससे आपके आँखों के नीचे के डार्क सलकर ठीक हो सकते हैं यदि इसी बासी मुझी लार आप अपने चेहरे पर लगाते हैं तो इससे आपके पिंपल्स ठीक हो सकते हैं इसके अलाबा रिसर्चेस में यह भी प्रूफ किया है कि हमारे मुग की जो लार होती है वे पेन किलर का काम करती है साथ ही घाव को जल्दी भरने में मदद करती है आपने एनिमल्स में भी ऐसा देखा होगा कि जब उन्हें चोट लगती है तो वे अपनी चोट को चाटते हैं ठीक ह्यूमन्स की लार भी इसी तरह होती है यह एंटी बैक्टिरियल एंटी फंगल होती है जब आपको चोट लगती है यह कभी उंड़ी पर लग जाता है तो अकसर आपने देखा होगा कि आपका हाथ सीधे आपके मुआ पर जाता है जिससे आपको तुरंत रिलैक्स फील साard ही इससे यह भी फायदा होता है कि जो आपका घाव है जल्दी भरता है और आपको दर्द में भी रहत हो जाती है और बावावाय पैट को ही होता है यकित पीट को रहेगा तो इससी आपको कई सारी बीमारिया नहीं होंगी, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हमारे सरीर की अधिकांस बिमारियों की जग हमारा पेट ही है, क्योंकि अगर हमारा पेट खराब होगा, तो हमें कई तरह की प्रॉब्लम्स होंगी, कई तरह की बिमारियों होंगी, फिर चाहे वे डाइवेटीज हो, और्थ्रेटि हो हाई blood pressure की problem हो cancer हो या फिर face में pimples निकल निकल ठेहों एक्ने हो या फिर hair fall की problem हो तो यह जो सारी बिमारियां होती हैं वह होती है हमारे पेट खराब होने की बज़े से तो यदी आपका पेट हेल्दी रहेगा तो आप इतनी सारी बीमारियों से तो बैसे इबच जाएंगे और इतनी सारी बीमारी से बचने के लिए आपको पेट को healthy रखना है और पेट हेल्दी रखने के लिए आप बासे मूँ सुबह उठकर बासी मूँ एक से दो ग्लास हलका गुंगुना पानी पीचे तो इससे आप देखेंगे कि आपकी ये सारी प्रॉब्लम ठीक हो गई है अब यदि आपको हाई ब्लेड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आपको कुछ भी करना है आपको किसी डॉक्टर की पास नहीं जाना है बस आपको क्या करना है सुबह आप उठिये बासी मूँ एक से दो ग्लास हलका गुंगुना पानी पीचे बस इतना करने से ही आपकी हाई ब्लेड प्रेशर की प्रॉब्लम हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी हाई प्रोब्लम से बचने के लिए गणकुना पानी पीजिए बासी मूँ श्याक को बहुत अच्ञा फैदा होगा यदि आपको कीड्नी स्टॉर्ण की प्रॉब्लम है तो आपको बिलकुल भी परिशान होने के ज़रूदत नहीं है आप बासी मूं गुन मूंगूना पानी कलती है डीटॉक्स की प्रोसेस में धीरे धीरे आपका पेट साफ होगा पेट की बिमारिया प्रالم जो है धाफ दूर हो गी आपका ब्लट साफ तो इससे जो आपके पेट की गंदगी होती है वह बाहर निकल जाती है S SASE पानी होता है वह खून में हानी करफ़ने को घ sexually लेता है और यह ब्लड को सुद्ध करने का काम करता है जिससे आपका जो एकने की published उससे आपो चुटकारा मिलता है क्योंकि हमारे चेहरे पर pimples तब ही होते हैं जब हमारा खून सुद्ध नहीं होता है साफ नहीं होता है तो आप अपने blood को pure करने के लिए भी इसका सेवन कर सकते हैं इससे आपको acne की problem भी नहीं होगी इसके अलाबा ऐसे लोग जिन लोगों का समस्याय होती है जैसे कि urine में infection है या फिर पेशाब में जलन होती है तो ये सभी problems भी आपकी ठीक हो जाती है इस उपाय को अपनाने से इसकी अलाबा यदि आपका बजन कम नहीं हो रहा है तो भी आप सुबह उठकर बासी मूँ पानी पी सकते हैं इससे भी आपके पाचन तंत में सुधार होता है आपकी जो भूख है वह maintain होती है जिससे आपको आसानी से बजन कम करने में मदद मिलती है तो फ्रेंट्स ये सारे आपको फायदे मिलते हैं बासी मूँ गुनगुना पानी पीने से उमेद करती हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी जदी यह ज से मुझे मिलता inspiration आपके लिए बहतर वीडियो बनाने का